मैं आ गई हूँ आप लोग के लिए नए नए ट्रिक्स एंड टिप्स लेकर, जो आपके रोज़ के काम को बहुत ही आसान बना देंगे, आपके पैसे भी बचाएँगे, आपके समय भी बचाएँगे और आपके रोज़ के काम बहुत ही आसान हो जाएँगे। तो hello friends, welcome back to my channel all Ranjita. दोस्तों कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, मैं आप लोग के लिए बहुत ही बढ़िया टिप्स एंड tricks लेकर आई हूँ, इसलिए वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा, स्किप मत करिएगा। फ्रेंड्स, पहला टिप है मेरा इस तरह के क्लचर को लेकर। छोटे छोटे जिसके घर में बच्चे होते हैं और क्लचर का हम यूज करते हैं, क्लचर ढेर सारे खरीद के रख देते हैं और कभी-कभी क्या होता है इसको ऑर्गेनाइज करना बहुत ही मुश्किल होता है, इधर उधर भूल जाते हैं क्योंकि बहुत छोटे होते हैं। तो आज मैं आपको बहुत बढ़िया तरीका बताऊंगी जिससे आप इसको बहुत ही बढ़िया से ऑर्गेनाइज कर सकते हैं बिना पैसे वेस्ट किए, बिना समय वेस्ट किए। आपको लेना है इस तरह से छोटा सा कोई सा भी कार्डबोर्ड जो देखने में थोड़ा सा सुंदर लगे, कोई भी उस पर फूल पत्ती बनी हो, इस तरीके से देखने में अच्छा लगे और इस तरीके से छोटे छोटे क्लचर को आप ऑर्गेनाइज कर सकते हैं और अपने ड्रेसिंग के पास रख सकते हैं, जिसे आप नॉर्मली इसे आसानी से यूज कर सकते हैं। बहुत आसानी से ये गुम भी नहीं होगा, बच्चों को भी बहुत पसंद आएगा। आपको ये ट्रिक कैसी लगी मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। फ्रेंड्स, अगला ट्रिक है मेरा इस तरह के बॉटल को लेकर। फ्रेंड्स, इस तरह के बॉटल तो बच्चे स्कूल में लेके जाते हैं और कभी-कभी क्या होता है कि हम नया बोतल लाते हैं, कुछ दिन के बाद ही वो क्या होता है कि उसमें से पानी चूने लगता है और बच्चे भी परेशान रहते हैं, बच्चे बड़ों को परेशान करते हैं कि हमें नया बोतल चाहिए, दूसरा चाहिए, पानी गिर रहा है, उन लोग के बैग्स गीले हो जाते हैं। तो आज मैं बहुत बड़ी ट्रिक बताऊंगी जिससे आप इस प्रॉब्लम से बहुत ही जल्दी छुटकारा पा सकते हैं, बिना पैसे वेस्ट किए और बिना टाइम वेस्ट किए। बहुत बढ़िया ट्रिक बताने वाली हूँ आपको। जब भी आपका इस तरह का कोई भी बोतल हो, इस तरह से पानी उसमें चूता हो, तो आपको बस एक ही काम करना है, कुछ ज़्यादा मेहनत नहीं करनी है। ले लेना है इस तरीके से रबर बैंड, पतला वाला जो रबर में आता है, इसको आप बोतल के ऊपर ना इस तरीके से डबल फोल्ड करके लगा दीजिए। अगर सिंगल वाला हो रबड़ आपके पास छोटा सा ही तो बड़ा था तो मैंने डबल फोल्ड कर दिया इसको। सिंगल वाला छोटा सा हो ना तो भी बहुत अच्छा वर्क करेगा। आप इस तरीके से रबड़ को इसके ऊपर लगा दीजिए। उसके बाद आप जब भी कैप बंद करेंगे ना तो पानी बिल्कुल भी नहीं चुएगा, एकदम एयर टाइट हो जाएगा। ये बहुत बड़ी एकदम टाइट हो जाएगा और एक बूंद भी पानी नहीं गिरेगा। तो इस तरीके से आप समय बचा लिए, पैसे भी बचा लिए। इस तरीके से जब भी आपका कोई भी बोतल पानी चूता हो या कोई भी सामान हो तो उसकी ग्रिप ख़राब हो गई हो, इस तरीके से उसका रबड़ जो है ख़राब होता है, इस तरीके से आप लगा दीजिए रबड़, बोतल एकदम बढ़िया हो जाएगा, पानी बिल्कुल भी नहीं चुएगा। आपको ये ट्रिक कैसी लगी मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। फ्रेंड्स, अगला ट्रिक है मेरा इस तरह के टॉवेल को लेकर। फ्रेंड्स, किचन टॉवेल तो हम सब यूज़ करते हैं, मार्केट से नए नए टॉवेल खरीद के भी लाते हैं और बहुत तरह के टॉवेल खरीद के लाते हैं जो देखने में बहुत ही सुंदर लगते हैं। तो आज मैं आपको नॉर्मल टॉवेल करना बहुत बढ़िया यूज़ बताऊंगी, जिससे आप इसको इसको ही बहुत बढ़िया से आप डेकोरेट करके बहुत सुंदर सा बना सकते हैं। आपको ज़्यादा पैसे खर्च करने की ज़रूरत नहीं है और हर तरह का टॉवेल खरीदने की भी ज़रूरत नहीं है। तो कोई कोई टॉवेल हैंग करने वाला होता है, वो भी देखने में प्यारा लगता है। तो आप उसी तरीके से इसको आप घर पे बिना पैसे वेस्ट किए इस तरीके से आप बना सकते हैं। आपको ले लेना है अपना किचन टॉवेल और इस तरीके से आपको क्या करना है, ऊपर से फोल्ड कर देना है बराबर कुछ इस तरीके से। उसके बाद कोई भी आप चूड़ी ले लीजिए, बैंगल ले लीजिए अपना, कांच की हो या मेटल की हो तो और भी ज़्यादा अच्छा रहेगा क्योंकि गिरेगा तो टूटेगा नहीं। और आपको क्या करना है, एक ले लेना है सेफ्टी पिन।
और इस तरीके से इसको हम इधर से उल्टी साइड में इसको फोल्ड कर लेंगे और वहाँ सेफ्टी पिन से पिनअप कर देंगे कुछ इस तरीके से। इस तरह से करेंगे ना तो बहुत ही अच्छे से फिक्स हो जाएगा। और सबसे अच्छी बात ये है कि आप इसे कभी भी निकाल के धो सकते हैं। देखिए तो कितना अच्छा ये रेडीमेड जैसा, बिल्कुल रेडीमेड जैसा बन गया है ये आपका हैंड टॉवेल। इसको आप किचन में या जहाँ भी आप बाथरूम के साइड में आप कहीं भी इसको हैंग कर सकते हैं। बहुत ही प्यारा लगता है, देखने में बहुत अच्छा लगता है। तो इस तरीके से आप इसको बनाएंगे तो आपको ख़रीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप घर पे ही बिना पैसे खर्च किए आप इस तरीके से बना सकते हैं। तो आपको ये ट्रिक कैसी लगी मुझे कमेंट में प्लीज़ ज़रूर बताइएगा। फ्रेंड्स, अगली ट्रिक है मेरा इस तरह के कपड़ों को लेकर। सर्दियों का मौसम है ही है, आजकल धूप भी नहीं निकल रहा है। कभी कभी क्या होता है ना कि कपड़े सूख जाते हैं लेकिन फिर भी ना सिमसिमे से गीले गीले से लगते हैं, ठंडे ठंडे लगते हैं, लगता है कि वो गीला ही है, सूखा नहीं है, जबकि वो सूख गया रहता है। तो आज मैं आपको बहुत बढ़िया ट्रिक बताऊंगी ना जिससे आप कपड़ों को बहुत आसानी से सुखा सकते हैं। आपको बिल्कुल भी समय नहीं लगेगा और धूप नहीं निकल रही है तो इस तरीके से आप सूखे हुए कपड़ों को थोड़ा सा और भी सुखा सकते हैं, थोड़ा सा फ्रेश हो जाता है गर्म करने की वजह से। तो आपको क्या करना है, लेना है कढ़ाई, इसको गैस पे चढ़ा दीजिए और इसको ऑन कर दीजिए गैस को। उसके बाद थोड़ा सा कढ़ाई को गर्म होने दीजिए। उसके बाद जो छोटे छोटे कपड़े हैं ना, आप इस तरीके से, किसी के घर में बच्चे होते हैं ना तो उनको और भी ज़्यादा दिक्कत होती है, कपड़े ठंडे लगते हैं। तो आप इस तरीके से कढ़ाई में डाल के इसको उलट पलट दीजिए, ये बहुत ही बढ़िया से गर्म हो जाएंगे और जो सिमसिमे से गीले गीले ठंडे ठंडे लग रहे हैं ना तो वो सब निकल जाएगा और ये गर्म हो जाएंगे। इसको आप इस तरीके से करने के बाद बहुत अच्छे से आप तह लगा के फोल्ड कर दीजिए और अलमीरा में रख दीजिए। इस तरीके से आप करेंगे ना तो छोटे बच्चों के जो कपड़े होते हैं इस तरीके से आप इसको गर्म करके अब बहुत बढ़िया तरीके से इसको आप सुखा सकते हैं। आपको बिल्कुल भी समय भी नहीं लगेगा, आपका टाइम भी वेस्ट नहीं होगा और पैसे भी नहीं खर्च करने पड़ेंगे। तो ये ट्रिक बहुत ही यूजफुल है, आप इसको ज़रूर ट्राई करिएगा। आपको ये कैसी लगी मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। फ्रेंड्स, अगली टिप है मेरा इस तरह के नेल पेंट को लेकर। हम लेडीज़ को नेल पेंट लगाना बहुत ही अच्छा लगता है, हम सब लगाते हैं और ये सबके घर में मिले तो कभी कभी क्या होता है ना कि बहुत सूख जाने की वजह से नहीं बहुत इसका जो कैप है बहुत टाइट हो जाता है, जल्दी खुलता नहीं है, बहुत दिक्कत होती है। इसे हम कपड़े, कॉटन के कपड़े से भी खोलने की कोशिश करते हैं, दांतों से भी खोलने की कोशिश करते हैं, लेकिन कभी कभी क्या होता है ना कि नहीं खुलता है। तो आज मैं जो आपको ट्रिक बताने वाली हूँ ना, बहुत आसानी से आप इसे खोल सकते हैं। लेकिन उससे पहले आप इस वीडियो को किस जगह से, किस कहाँ से देख रहे हैं मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो फ्रेंड्स, हमको क्या करना है, इस तरीके से लेना है एक रबड़ और इसको आप दो या तीन बार इसमें इस तरीके से आप इसको लगा दीजिए और इससे क्या होगा ना कि बहुत अच्छी ग्रिप बन जाएगी। आप इसको ज़रूर ट्राई करें, बहुत मस्त ये ट्रिक है, मैंने इसे खुद आजमाया है तब आपके साथ शेयर कर रही हूँ। और जब जैसे ही आप रबड़ लगाने के बाद इसको ऐसे खोलेंगे ना तो फटाक से आपका ना जो कैप है ना बहुत आसानी से खुल जाएगा। आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई करिएगा, एकदम अगर नहीं खुल रहा है ना तो इस ऐसे खोल के तो आपको मज़ा ही आ जाएगा। तो इस तरीके से आप इसको खोलेंगे तो बहुत आसानी से ये खुल जाएगा। आपको ये ट्रिक कैसी लगी मुझे कमेंट में प्लीज़ ज़रूर से बताइएगा।
फ्रेंड्स, अगली ट्रिक है मेरा इस तरह के चाकू को लेकर। चाकू तो हम सबके घर में होता है और ये इसका इस्तेमाल तो सबके घरों में ही होता है, लेकिन कभी-कभी आपने नोटिस किया जब हम लोग बाहर जाते हैं तो चाकू को ले जाते हैं। अगर लॉन्ग सफ़र पे जा रहे हैं तो चाकू हम ज़रूर रख लेते हैं, या तो नींबू काटने के लिए या फल फ्रूट जो भी है उसको काट के खाने के लिए हम उसको रख लेते हैं। लेकिन कभी-कभी क्या होता है, अपने इसको पर्स में रखने से डर भी रहता है कि हमारा पर्स नुकसान ना हो जाए, कुछ सामान उसमें नुकसान ना हो जाए, कुछ कट पिट ना जाए, या पर्स में हाथ डाल के चाकू को निकाल रहे तो आपका हाथ ही ना कट जाए। तो इसके लिए मैं बहुत बढ़िया ट्रिक बताने वाली हूँ जिससे आप बहुत ही आसानी से बहुत बहुत अच्छे तरीके से आप इसे रखेंगे और कोई भी दिक्कत नहीं होगी। आपको लेना है इस तरीके से सेलो टेप और जितना बड़ा आपका नाइफ़ है, चाकू है, उतने हिसाब से इसको काट लीजिए। इस तरीके से काट के और इसको एक तरफ से इस तरीके से आप चिपका दीजिए और उसके बाद पलट के और दूसरी तरफ से जो बचा है उसको भी चिपका दीजिए। तो ये ट्रिक आप ज़रूर आजमा के देखिएगा, बहुत मस्त है। इस तरीके से कर देंगे ना तो इसकी धार है ना वो इस टेप की हेल्प से ढक जाएगी। तो आप इसे कैसे भी रखिए कोई दिक्कत नहीं होगी, ना ही कुछ नुकसान होगा। तो बहुत ही यूज़फुल ट्रिक है, बिना पैसे खर्च किए, बिना टाइम वेस्ट किए आप इसको ज़रूर ट्राई करिएगा।
अगर आपके भी घर में इस तरह से चाबियाँ हैं तो बहुत यूजफुल ट्रिक बताने वाली हूँ फ्रेंड्स। अक्सर क्या होता है कि हमारे घर में एक्स्ट्रा चाबी होती है और हमारे पास जब की रिंग नहीं होता है तो हम ऐसे ही रख देते हैं। तो बहुत यूजफुल ट्रिक बताने वाली हूँ जिससे आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, कोई पैसे खर्च नहीं करने पड़ेंगे। आपको लेना है इस तरह से सेफ्टी पिन, आप कोई सा भी बड़ा वाला सेफ्टी पिन ले लीजिए और इसको सारे चाबियों को इसी में ऑर्गेनाइज कर दीजिए। आपका ये सेफ्टी पिन की रिंग बन जाएगा। बहुत ही बढ़िया यूजफुल ट्रिक है फ्रेंड्स, आप इसे जरूर ट्राई करेंगे। इस तरीके से आप चाबियों को रखेंगे तो भूलेंगे नहीं, इधर उधर नहीं होंगी और एक जगह पड़ी रहेंगी। तो फ्री का जुगाड़ हमारा ये बन गया बिना पैसे खर्च किए। तो बहुत यूजफुल ट्रिक है, आप इसे ज़रूर ट्राई कर सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, मैंने आपके साथ बहुत ही यूजफुल ट्रिक एंड टिप्स आपके साथ शेयर किया है। उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी हो। अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और लोगों को भी इसको शेयर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।